चाहिदे, देखो कुरहान बहुत अच्छा लड़का है पर उसमें अभी भी थोड़ा सा बच्पना है और तो मुसकी वाइफ हो, उसे मुझसे ज्यादा बेदर समझती हो, उसने अपने डाट को कुछ प्रूफ करने के लिए ऐसा किया होगा, वरना वो ऐसा नहीं करता वेलकम मिसस मिहरी मा, सौरी मुझे पता नहीं था कि आप आ रही है, बताइए कैसे आना हुआ, और तुम्हें मेरी परवा नहीं है क्या, इतनी साल में तुम्हें यही सीखा क्या, नहीं प्लीज, ऐसा मत कहिए, जाओ जाकर मेरा सामान ही कठा करो, नहीं, मैं ऐसा नहीं वर्णम इससे ताहसर मुझसे नाराज हो जाएंगे, तुम्हारी पैकिंग मैं कर देती हूं, फिलहाल थोड़ा सा सामान ले लो, बाकी का सामान बाद में ले सकती हो, ठीक है ना, ठीक है, पहले मैं पापा की तबियत पता करने के लिए एक फोन कर लेती हुआ, देखा, वो भी मेरी पढ़वा नहीं करते हैं, कोई बाद नहीं, लोग बहुत अजीब होते हैं, चाहिते, तुम्हें अभी समझ में आया कि लोग कितने अजीब हैं, चलो, रेडी हो जाओ, मैं मदद कर देती हूं तुम्हारी, अब तुम क्या सोच रही हो, चल दी करो, मैं वेट कर रही हूं तुम्हारा, मिसिस महिरिव मा, प्लीज, ऐसे आग में गी डालने का काम मत कीजिए, गी डालने के लिए यहां कोई आग में ही लगी है, क्या तुम अपनी इंसल्ट होने का वेट कर रही हो, उन लोगों को भी थोड़ा सा तुम्हारे पीछे भागने का मौका दो, चलो, उठो, वो जब तक अपने घु इस्पिटल में मौत से लड़ रहा है, और कुरहन भी उनी के साथ है, चाहे दे, कुरहन आ गए, चाहे दे, रेहान जदी से मेरा सामान पैक कर दो, अब मुससे और बरदाश नहीं होगा, बैं और बरदाश नहीं कर सकती, नहीं होगा, मुछन, पहले कॉफी पी बी लो, फि अब तुम बताओ कौन थी वो औरत, हाँ, कौन थी वो औरत जिसे तुम हमारे घर में नर्स बना कर ले आई थी, मुझे कुछ नहीं पता, मैं नहीं जानती वो कौन है, मैं तो तुम्हें भी नहीं जानती, नहीं मुझे उस औरत की कोई परवा है कि वो कौन है और कहां से आई इस वक्त तुम होश में नहीं हो, कल तुमें कुछ भी याद नहीं रहेगा, याद रहे या ना रहे, लेकिन मैं यह जानता हूँ कि मैं तहसीन को लुदाक का बेटा हूँ, और मेरी किसमत मैं ही लिखूंगा, जो कुछ कह रहे हो, सोच समझ कर कहो कुरहन, नहीं तक तुम्हा और में याद रही याद रuna का अगरोन का बहुत रहे हो, ए Grande सा यह जा बाते हूँ झाल